हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रज़िया, आप सभी का स्वागत है Cook With Razia पर। आज हम बनाना सीखेंगे banana oatmeal smoothie, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और इसे मैं आप लोगों को हेल्दी वर्जन में ही बनाना सिखाऊंगी। जो लोग वेट लॉस कर रहे हैं या डाइट पे हैं, आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें, बहुत ही पसंद आएगा और ये बहुत हेल्दी है। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे दो पके हुए केले, साथ ही हम इसमें डालेंगे वन थर्ड कप भुने हुए oats. अब इसमें डालूंगी एक बड़ा चम्मच peanut butter और अब मैं इसमें डालूंगी एक बड़ा चम्मच Disano Honey, जो प्योरिटी गारंटेड है और इसमें कोई भी एडिशनल शुगर नहीं है, तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो। और साथ ही मैं इसमें आधी ग्लास दूध डालूंगी। आप यहाँ पे milk चाहो तो रेगुलर यूज़ कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो भैंस का दूध, या फिर आप चाहो तो आलमंड milk, या फिर आप चाहो तो इसमें नारियल का दूध, जो भी दूध आपको पसंद है वो आप डाल सकते हो इसमें। अब हम इस लीड को बंद करके इसे हम हल्का सा चर्न कर लेंगे। अब हम एक सर्विंग ग्लास लेंगे और इसके ऊपर smoothie डाल लेंगे। और अब हम इसकी फाइनल सर्विंग के लिए साइड पे इस तरह से एक केले लगा देंगे और थोड़े से इसके ऊपर मूंगफली के टुकड़े इस तरह से डाल देंगे। आप चाहो तो इसमें जो चिया सीड है वो भी डाल सकते हो, या फिर चाहो तो आप इसमें अपने पसंद के कोई नट्स डाल सकते हो, या फिर केले के भी छोटे-छोटे टुकड़े करके आप डाल सकते हो। तो ये तैयार है हमारा हेल्दी smoothie, जिसे आप ब्रेकफास्ट में भी सर्व कर सकते हो। बहुत ही मज़े की बनती है। तो ज़रूर से आप इसे ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर लें, इससे मेरे नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहेगी। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।